बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है आफिया, आप देख रहे हैं Afia's kitchen. आज मेरे किचन में बन रही है Muslim biryani. तो जी हाँ जनाब, रेसिपी आप लोगों ने पूरी फॉलो करनी है ताकि कोई भी स्टेप आप लोगों से मिस ना हो। तो चलिए सबसे पहले चिकन को मैरिनेट करेंगे। चिकन ली है मैंने 750 ग्राम, ये बड़े बॉल में ये शामिल कर दी। इसी के साथ एक पैकेट बिरयानी मसाले का, तीन से चार आलू बुखारे और एक खाने का चम्मच साबुत गरम मसाला, ये सारी चीज़ें एक साथ शामिल कर देंगे इसमें। अब इसमें मैं शामिल करूँगी बारीक कटी हरी मिर्च या मिर्च चिली पेस्ट भी ले सकते हैं आप, एक खाने का चम्मच ये चला गया। अब इसके साथ मैं शामिल करूँगी दो खाने के चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, ये देखिए ये चला गया इसमें। इसी के साथ तीन मीडियम साइज़ के प्याज थे मेरे पास, उनको ब्राउन किया तो एक कप बना, ये शामिल कर देंगे इसमें, ये चला गया। इसके साथ मैं एक चौथाई चाय का चम्मच जर्दे का रंग डाल दूँगी इसमें, ऑरेंज फूड कलर। इसी के साथ एक कप दही को अच्छी तरह फेंट के रखा हुआ था ये शामिल कर देंगे और हाथ की मदद से अच्छी तरह इसको मैंने मिक्स करेंगे ताकि अच्छे से सारे चिकन में मसाला लग जाए। आप लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस किया करें ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। आप चाहें तो आधे घंटे के लिए इसको मैरिनेट करके रख सकते हैं, अगर टाइम ना हो तो फ़ौरन के फ़ौरन भी पका लें, पका सकते हैं इसे। जिस तेल में मैंने प्याज ब्राउन किया था वही तेल आधा कप मैंने इसमें डाल दिया बड़ी कढ़ाई में। अब इसमें चिकन को डाल देंगे। हाई फ्लेम पे कम से कम पाँच मिनट के लिए इसको पकाएंगे चिकन को। ये देखिए सारा मसाला भी इसमें निकाल दिया अच्छी तरह। तो अब एक दफ़ा हल्का सा इसे मिक्स करते हैं। ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं। तो अब अच्छी तरह एक दफ़ा मिक्स करके इसके ऊपर टमाटर थे मेरे पास डेढ़ कप, चार मीडियम साइज़ के टमाटर थे, उनको बारीक बारीक काट के ये सारे फैला के रख दिए। अब इसे ढक के पकाएंगे मीडियम फ्लेम पे बारह मिनट के लिए, दस से बारह मिनट के लिए पकाएंगे ताकि अच्छा सा चिकन गल जाए और टमाटर भी सॉफ्ट हो जाए। बारह मिनट हो चुके हैं, अब चेक करते हैं इसे। ये देखिए माशाल्लाह से चिकन हमारी काफ़ी हद तक पक चुकी है, टमाटर भी सॉफ्ट हो गए हैं। अब चम्मच चलाते चलाते इसे अच्छे से भूनेंगे। इसी के साथ में पाँच से छः हरी मिर्चें, आधा कप पुदीना और आधा कप धनिया, दस से बारह पत्ते पुदीने के डाल के हाई फ्लेम पे इसे अच्छी तरह भूनेंगे ताकि सारा इसका पानी खुश्क हो जाए। चार से पाँच मिनट लगेंगे इसे पानी खुश्क होने में। ये देखिए माशाल्लाह से अच्छा सा इसका चिकन का पानी खुश्क हो गया। अब चिकन हमारी तैयार हो गई, एक साइड पे रख देते हैं इसको। अब चावलों को बॉईल कर लेते हैं। बड़े खुले बर्तन में मैंने डाल दिया है तीन लीटर पानी। इसी के साथ मैं शामिल कर दूँगी डेढ़ खाने के चम्मच नमक, एक खाने के चम्मच गरम मसाला, दस से बारह पत्ते पुदीने के। ये डाल के हाई फ्लेम पे पानी को बॉयल आने का वेट करेंगे। पानी में बॉयल आ चुका है। अब इसमें आधा घंटा पहले से चावल भिगो के रखे हुए थे मैंने, 750 ग्राम चावल थे मेरे पास, ये आधा घंटा पहले भिगो दिए। तो अब ये डाल दिए उबलते हुए पानी में। ये देखिए ये सारे चावल इसमें चले गए हैं। अब इसी के साथ एक खाने का चम्मच ऑयल डाल देंगे, दो खाने के चम्मच वाइट विनेगर डाल देंगे। वाइट विनेगर आपके पास ना हो तो आप एक लेमन के स्लाइस करके भी डाल सकते हैं इसमें। ये चला गया, एक दफ़ा हल्का सा मिक्स करेंगे। ये देखिए माशाल्लाह से छः से सात मिनट में, आठ मिनट में मेरे अच्छे से चावल नाइन्टी परसेंट बॉयल हो गए हैं। अब चावलों का पानी निकाल लेते हैं। चावलों का पानी मैंने निकाल लिया अच्छे से। अब तय लगा लेते हैं बिरयानी की। सबसे पहले आधे चावल नीचे देचके में फैला देंगे। इसके ऊपर जो चिकन का मसाला बना कर रखा हुआ था सारा का सारा ये फैला देते हैं। अब बचे हुए चावल सारे इसके ऊपर डाल देंगे।
ये देखिए सारे चावल मैंने डाल दिए इसके ऊपर। अब थोड़े से ज़्यादा रंग में थोड़ा आधे कप पानी में थोड़ा सा ज़्यादा रंग मिला के ऊपर से फैला दिया। अब दम पे रखेंगे कम से कम पंद्रह मिनट के लिए हल्की आंच पे। पंद्रह मिनट हो चुके हैं, अब चेक करते हैं। ये देखिए माशाल्लाह से कितनी मज़ेदार सी खुशबू आई है इसमें से और बहुत ही अच्छी हमारी खिली खिली सी बिरयानी तैयार हो गई है। रेसिपी आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करनी है। रेसिपी पसंद आए दोस्तों में, फैमिली में शेयर करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपकी रेसिपी कैसे बनी। ये देखिए माशाल्लाह से कितनी मज़ेदार सी हमारी Muslim biryani तैयार हुई है। कितनी ईजी रेसिपी, सिंपल रेसिपी मैंने आप लोगों से शेयर की है। आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करना है इसे। तो चलिए बिरयानी हमारी हल्के से मिक्स हो गई है। अब मैं इसे डिश आउट कर लेती हूँ। ये देखिए माशाल्लाह से बहुत ही मज़ेदार सी तैयार हुई है बिरयानी। तो चलिए इसी के साथ मैं आप लोगों से इजाज़त चाहूँगी। मिलेंगे इंशाल्लाह अगली रेसिपी के साथ। दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।